हेलो बाबू, कैसे हो आप लोग? तो आप देख रहे हैं अपना favourite YouTube channel physics Guru और आज हम लोग देखने जा रहे हैं important two marks question in electrostatic. तो होने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट टू मार्क्स और इसके साथ ही होगा वन मार्क्स। तो बिल्कुल आप लोगों को कंप्लीट कर लेना है टू मार्क्स और वन मार्क्स। और ये फर्स्ट लेक्चर है इस सेट का, याद रखिएगा टू मार्क्स का पूरा सेट दे देंगे आप लोगों को जहां आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो हो जाओ तैयार, ले लो अपना नोट्स, नोटबुक और पेन और बिल्कुल लिख लेना है। याद रखिएगा वन मार्क्स क्वेश्चन भी हैं और टू मार्क्स क्वेश्चन भी हैं। तो अगर वीडियो खत्म होगा तब तक आपको याद हो जाएगा सारे वन मार्क्स और सारे टू मार्क्स। तो ये फर्स्ट लेक्चर है और जरूर लास्ट में आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि कैसा लगा ये फर्स्ट लेक्चर और क्या ऐसे सेट्स बनाना जरूरी है और इससे आपको कितनी सहायता मिलेगी, ये सारी चीज़ें आप जरूर कमेंट में बताएं। तो प्लीज़, और एक बात और है, अगर आप डेली वन मार्क्स क्वेश्चन से जुड़े रहना चाहते हैं, इससे रिलेटेड सारे वन मार्क्स क्वेश्चन से जुड़े रहना चाहते हैं, तो आपको टेलीग्राम चैनल्स को ज्वाइन करना पड़ेगा। तो टेलीग्राम्स के लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उससे आप जाकर और जुड़ सकते हैं, ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलो कोई बात नहीं, बिना समय गंवाए हम लोग चलते हैं फर्स्ट टू मार्क्स क्वेश्चन की ओर, जिसमें से बहुत सारा वन मार्क्स भी निकलेगा। तो देखते हैं आपका first two marks question in, तो ध्यान से देखिएगा, जो हम लोग अभी टॉपिक देखने जा रहे हैं, यूनिट चैप्टर देख रहे हैं, उसका नाम है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, तो विद्युत आवेश तथा क्षेत्र। तो सबसे पहले हम लोग चार्ज कंप्लीट करेंगे, तो चार्ज के जितने टू मार्क्स क्वेश्चन है उसको कंप्लीट करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा आ रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है विशिष्ट आवेश को परिभाषित कीजिए या विशिष्ट आवेश की परिभाषा दीजिए, या ये ऐसे भी पूछा जा सकता है कि विशिष्ट आवेश से आप क्या समझते हैं। तो चलो क्लियर करते हैं, कंप्लीट करते हैं, समझते हैं कि विशिष्ट आवेश किस चिड़िया का नाम है। तो देखते हैं विशिष्ट आवेश कैसे बनेगा, और बहुत आसान ना है, देखो ना कैसे समझते हैं। तो विशिष्ट आवेश को परिभाषित करें तो सुनिएगा, विशिष्ट आवेश का कैसे परिभाषा लिखेंगे। तो किसी कण पर मौजूद आवेश, अच्छा किसी कण पर मौजूद आवेश, विशिष्ट आवेश का हम इसमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन कोई मतलब, अ, कण नहीं कह रहे हैं, सीधी विशिष्ट आवेश कह रहे हैं। तो विशिष्ट आवेश को परिभाषित करने के लिए क्या लिखेंगे, तो किसी कण पर मौजूद आवेश तथा उसके द्रव्यमान। ओहो, किसी कण पर मौजूद आवेश, अच्छा उस कण पर कितना आवेश मौजूद है तथा उसके द्रव्यमान, तो द्रव्यमान तो समझते हैं उसका मास, तो किसी कण पर मौजूद उसके आवेश तथा द्रव्यमान के अनुपात द्वारा विशिष्ट आवेश को परिभाषित करते हैं। अनुपात द्वारा किसको परिभाषित करते हैं, तो विशिष्ट आवेश को परिभाषित करते हैं। तो कॉमन सी बात है ना, एक बार ऐसे कह सकते हैं, तो याद कैसे रखना, तो सीधी बात है विशिष्ट आवेश, ओहो तो इसका मतलब कि आवेश आ, उसके बटा में द्रव्यमान, तो आवेश और द्रव्यमान के अनुपात को विशिष्ट आवेश कहते हैं। आवेश और द्रव्यमान बहुत कॉमन सा, बहुत सिंपल सा है, देखो ना कितना आसान है। आवेश तथा उसके द्रव्यमान के अनुपात द्वारा विशिष्ट आवेश को परिभाषित करते हैं किसी भी कण के लिए, ध्यान से रखना।
अब इसको अगर हम बात करें कि इंग्लिश में कैसे लिखेंगे, तो देखो ना इंग्लिश में भी लिखा हुआ है यहाँ पर, the ratio of the charge on a particles, particle to the mass of the particle is called specific charge. तो स्पेसिफिक चार्ज को डिफाइन करने के लिए हम लोग क्या ले सकते हैं, तो ratio of charge and mass, charge and mass. अरे मास और चार्ज के रेशियो, सॉरी चार्ज और मास के रेशियो को, चार्ज और मास के रेशियो को हम लोग क्या कहते हैं, चार्ज और मास के रेशियो क्या कहते हैं हम लोग, तो स्पेसिफिक चार्ज कहते हैं, स्पेसिफिक चार्ज कहते हैं। बहुत आसान और बहुत सिंपल सा चीजें हो गया, ठीक है। तो अब हम बात करने जा रहे हैं, तो दोनों का दोनों याद कर लिए होंगे और परिभाषा आप लोग जरूर नोटबुक में लिख लें, फर्स्ट विशिष्ट आवेश और इसका ऐसे ही प्रत्येक का वीडियो बनाकर डाल देंगे जो आप लोगों के लिए कंप्लीट हो जाएगा और कोई समस्या भी इसमें नहीं होगा। और I think आप लोग को दिखाई भी प्रॉपर दे रहा होगा, इससे तो अच्छा और कुछ नहीं हो सकता। तो आप लोग दोनों का दोनों डेफिनेशन लिख लिए हैं। अब उसके नीचे स्पेसिफिक चार्ज तो लिख सकते हैं, specific charge if any particle, for any particle के लिए लिख सकते हैं चार्ज, मतलब क्या, तो चार्ज ऑन अ पार्टिकल। देखिए फॉर्मूला क्या होगा, charge on a particle a mass of a particle, by में लिख के मास ऑफ अ पार्टिकल, तो ऐसे लिख सकते हैं। तो विशिष्ट आवेश को कैसे परिभाषित करते हैं, तो किसी कण पर मौजूद आवेश तथा उसके द्रव्यमान के अनुपात द्वारा विशिष्ट आवेश को परिभाषित किया जाता है, ठीक है। अब उसके इंग्लिश में the ratio of the charge on a particles, particle to the mass of the particle is called specific charge. और स्पेसिफिक चार्ज को हम कैसे लिख सकते हैं, तो specific charge of a particle तो क्या लिख सकते हैं, तो charge on a particle by mass on a mass of particle. तो ये दोनों का दोनों फॉर्मूला हम लोग लिख लिए। तब इसके बाद जो बहुत कॉमन सा है, जो वन मार्क्स हम आपको कहे भी हैं कि वन मार्क्स साथ में देखते चलेंगे, तो बाबू वन मार्क्स सबसे पहला वन मार्क्स हम लोग कंप्लीट करते हैं। और पहला वन मार्क्स क्या होता है, तो specific charge of an electron. तो इलेक्ट्रॉन का स्पेसिफिक चार्ज हम लोगों को बता देना है, इलेक्ट्रॉन का स्पेसिफिक चार्ज हम लोगों को बताना है। तो इलेक्ट्रॉन का स्पेसिफिक चार्ज कैसे बताइएगा, तो अभी तो हम कहें कि स्पेसिफिक चार्ज को कैसे डिफाइन करते हैं, तो स्पेसिफिक चार्ज को डिफाइन करने के लिए अगर हम एक फॉर्मूला लेते हैं तो स्पेसिफिक चार्ज का मतलब होता है चार्ज ऑन अ पार्टिकल। तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना होता है, तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज होता है one point six into ten to the power minus nineteen. ये तो बात जानते हैं आप लोग, ठीक है, तो जानते हैं सर। अब इसके बाद क्या होता है, तो चार्ज ऑन अ पार्टिकल, तो चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन हो गया। अब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, तो nine point one into ten to the power कितना हो जाएगा, तो माइनस थर्टी वन। और जैसे ही, तो इसका एक बातें ध्यान रखिएगा, तो चार्ज को कहते हैं हम लोग कूलम्ब और इसको कहते हैं केजी। तो जब हम इसको डिवाइड कर देंगे ना तो 1.7 आ जाएगा, 1.7 आ जाएगा। आ इंटू कितना आ जाएगा बाबू, डिवाइड करके देख लेना, 11, और इसका यूनिट क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इसका यूनिट क्या होगा, क्योंकि विशिष्ट एक बातें याद रखिएगा, ऐसा क्वेश्चंस का यूनिट आपका वन मार्क्स में हो सकता है। तो ये सब वन मार्क्स अभी है, ये भी वन मार्क्स है, तो ध्यान दीजिएगा one point seven ten power eleven तो क्या हो जाएगा कूलम्ब और केजी इनवर्स, मतलब पर केजी कह सकते हैं, पर केजी कह सकते हैं। इतना तक तो बिल्कुल कंप्लीट हो गया होगा। चलो तो इसका मतलब क्या हो गया, स्पेसिफिक विशिष्ट आवेश किसका, इलेक्ट्रॉन का, तो आपको याद कर लेना चाहिए। और इसको एक मार्क्स के लिए कंप्लीट हो गया। तो 1.7 point seven into ten to the power eleven coulomb KG inverse याद रखिएगा। कुछ में क्या कर, किया जाता है कि कूलम्ब केजी इनवर्स है ना, इसके आ, मतलब यहाँ जो यूनिट है इस यूनिट को केजी पर कूलम्ब लिख देगा, ऐसा करके चेंज कर देगा। कंफ्यूज मत होइएगा, बिल्कुल आसान सा चीज़ें हैं जो कंप्लीट हो गया होगा आप लोगों को। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं इसके सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्या, तो इसके बाबू सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग किसका देखेंगे, तो ध्यान से देखो ना, इसका हम लोग देखने जा रहे हैं कौन चीज़, तो अब इसका देखेंगे कि यूनिट क्या होता है, तो यूनिट तो कूलम पर केजी है। अच्छा, तो इसका डायमेंशन क्या होता है, तो देखो डायमेंशन क्या होगा, तो ये जो कूलम्ब है ना बाबू, तो कूलम्ब को क्या कहते हैं, तो कूलम्ब के लिए क्यू के लिए एटी होता है और इसके लिए क्या होता है, तो एम होता है। तो हम डायमेंशनल फॉर्मूला अगर लिखें तो डायमेंशनल फॉर्मूला में क्या हो जाएगा, तो डायमेंशनल फॉर्मूला में तो एम जब ऊपर जाएगा, मास जब ऊपर जाएगा तो एम इनवर्स, आ एल तो है नहीं तो जीरो, आ टी है, आ ए भी है, तो यही हो गया dimensional formula of specific charge. Complete हो गया होगा और समझ में भी बिल्कुल आप लोगों को आ गया होगा। तो ये रहा क्या आपका, तो ये रहा आपका स्पेसिफिक चार्ज, मतलब विशिष्ट आवेश का विमीय सूत्र। इसका यूनिट भी आप देख लिए हैं, डेफिनेशन भी देख लिए हैं, तो कंप्लीट हो गया ना विशिष्ट आवेश। अब तो विशिष्ट आवेश में दिक्कत होगा नहीं। अच्छा, विशिष्ट आवेश प्रोटॉन का भी हो सकता है, तो प्रोटॉन पर चार्ज, अब प्रोटॉन का मास, तो ध्यान रखिएगा, तो प्रोटॉन पर चार्ज तो चार्ज तो उतना ही जितना इलेक्ट्रॉन पर उतना ही चार्ज प्रोटॉन पर होता है, बस उसके परिमाण समान होते हैं और साइन बदल जाता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा मास अलग हो जाएगा। तो प्रोटॉन के लिए डिवाइड करके देख लीजिएगा और जो आएगा तो प्रोटॉन का भी पूछ सकता है विशिष्ट आवेश, इलेक्ट्रॉन का भी पूछ सकता है। तो हम आपको निकालना सिखा दिए हैं, जिसका पूछेगा उसका बना दीजिएगा। तो चार्ज, तो उसका चार्ज कितना है याद रखिएगा। ऐसा क्वेश्चन भी हो सकता है कि इसमें चार्ज किसी पार्टिकल का दे दिया जाए, मास पार्टिकल का दे दिया जाए, उसका भी हम लोग स्पेसिफिक चार्ज निकाल सकते हैं। तो चलो कंप्लीट हो गया, कौन सा विशिष्ट आवेश कंप्लीट हो गया। तो विशिष्ट आवेश के बाद हम लोग क्या देखने जा रहे हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग का होगा तो क्या विद्युत द्विध्रुव को परिभाषित करें, मतलब विद्युत द्विध्रुव का परिभाषा देखना है।
अरे ये तो बहुत आसान है। तो विद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं? सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि विद्युत द्विध्रुव कहते किसे हैं। तो ध्यान से सुनिएगा ना, दो समान परिमाण के विपरीत आवेश, अच्छा दो समान परिमाण के विपरीत आवेश के युग्म, दो समान, क्या कह रहा है, दो समान, समान का मतलब बराबर, परिमाण, परिमाण का मतलब तो मैग्नीट्यूड समझते हैं, और विपरीत आवेश के युग्म जो एक दूसरे से अल्प दूरी पर, तो बाबू बड़ा कॉमन सा बात है, अल्प जो है ना, अल्प के जगह पर हम टू ए टू एल ऐसा भी लिख सकते हैं। तो अल्प जो है, अल्प के जगह पर हम लिख सकते हैं टू ए भी लिख सकते हैं। अल्प दूरी पर उपस्थित हो उसे विद्युत द्विध्रुव कहा जाता है। तो बड़ा कॉमन सा चीज है। विद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं? तो दो समान परिमाण के विपरीत आवेश के युग्म को विद्युत द्विध्रुव कहा जाता है, ऐसे भी कह सकते हैं। तो विद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं? तो दो समान परिमाण वाले विपरीत आवेशों के युग्म को विद्युत द्विध्रुव कहते हैं, जो एक दूसरे से टू एल दूरी पर, टू ए दूरी पर या अल्प दूरी पर उपस्थित हो। अच्छा, उसको इंग्लिश में कैसे कहेंगे बाबू? तो इंग्लिश में तो बड़ा आसान है। An electric dipole consist of a two charge with equal magnitude and opposite charge. अरे इक्वल मैग्नीट्यूड होगा, अपोजिट चार्ज होगा। तो आप कहिएगा कि सर इसका एग्जाम्पल हमको दे दीजिए, तो सच बात है, तो हम एग्जाम्पल एक आपको बता देते हैं जो बिल्कुल आप लोगों को कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए तो देख लेते हैं अगला कि एग्जाम्पल क्या होगा। तो देखिए ना एग्जाम्पल बाबू क्या होने वाला है और कैसे एग्जाम्पल होने वाला है। तो देखिए यही है आपका विद्युत द्विध्रुव। तो देखिए यहाँ भी क्यू है, अगर आप ध्यान से देखे होंगे इसको तो ध्यान से देखिएगा तो क्या दिखेगा बाबू, तो देखो कैसे देखिएगा आप, तो यहाँ देखो ना, तो यहाँ पर माइनस क्यू है और यहाँ पर प्लस क्यू है, लेकिन क्यू तो यहाँ भी है, क्यू यहाँ भी है, दोनों के बीच का दूरी टू ए है। electric dipole इसी को कहते हैं, मतलब एक पर निगेटिव चार्ज है और दूसरे पर पॉजिटिव चार्ज है, एक पर निगेटिव चार्ज है और दूसरे पर पॉजिटिव चार्ज है। अब इसको क्या कहते हैं? तो द्वि, अच्छा द्वि काहे कहते हैं, द्विध्रुव किसे काहे कहते हैं? तो दो गो ध्रुव है, एगो यहाँ ध्रुव है, एगो यहाँ ध्रुव है। तो जब दो गो ध्रुव होगा, अब देखो यहाँ पर एगो ले लेते हैं, एगो यहाँ पर लेते हैं, तो देखो तो दो गो हो गया ना। अब इसमें क्या है, तो एगो माइनस क्यू अगर ले लें, आइए इधर में एगो प्लस क्यू ले लें, और इसके बीच में ना कुछ ना कुछ तो दूरी होगा, तो दूरी को हम टू ए ले लेते हैं। तो इसको क्या कहते हैं कि electric dipole. डाई का मतलब दो होता है, डाया का मतलब दो होता है। यही electric dipole का मतलब विद्युत द्विध्रुव का मतलब कि समान परिमाण, ध्यान से देखिए ना, दो समान परिमाण के विपरीत आवेश के युग्म, दो समान परिमाण के, दो समान परिमाण, परिमाण में समान है, परिमाण इधर उधर नहीं है, तो परिमाण, दो समान परिमाण के विपरीत आवेशों के युग्म जो एक दूसरे से अल्प दूरी पर उपस्थित हो, अच्छा अल्प दूरी का मतलब कम दूरी पर उपस्थित हो, उसे विद्युत द्विध्रुव, उसे विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। An electric dipole consist of a two charge With equal magnitude and opposite charge, तो इसको क्या कहते हैं हम लोग, electric dipole कहते हैं। तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा, इससे पहले वाले भी टॉपिक समझ में आ गया होगा। तो अगर आप लोगों को इस टॉपिक में इस पर कुछ सुझाव देना चाहते हैं कि सर इसमें ऐसा चेंज कर सकते हैं, तो ज़रूर हम चेंज कर देंगे। और अगले वीडियोज़ में हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए स्टे ट्यून Physics Guru. और ज़रूर एक बातें कर लीजिएगा, अगर आप लोगों को फर्दर पढ़ना है, बढ़िया से पढ़ना है, समझ के पढ़ना है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, तो उसमें आप लोग को बताए हैं कि लिंक जो दिया जाता है उस लिंक को स-, अ, मतलब टेलीग्राम का जो लिंक है उसके सस-, अ, मतलब डिस्क्रिप्शन में उसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune Physics Guru, bye bye. तब thanks for watching this videos.